Hello everyone, welcome back to the channel. Auditing का क्लास चल रहा है। पिछले क्लास में हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था इंट्रोडक्शन, जिसमें कि हम लोगों ने ओरिजिन ऑफ auditing यानी ओरिजिन यानी auditing का स्टार्ट कहाँ से हुआ है, इस पर हम लोगों ने चर्चा किया। Auditing in India, India auditing कब आया, इंडिया में कब से auditing हम लोगों ने स्टार्ट किया, इस पर हम लोगों ने चर्चा किया। और उसके बाद चार पांच हम लोगों ने अलग अलग एक्सपर्ट का डेफिनेशन भी देखा auditing का, फिर हम लोगों ने कंक्लूजन किया। उसी क्लास को हम लोग आगे लेकर के चलते हैं। आज हम लोग जो टॉपिक कवर करने वाले हैं इसमें है आपका, इसमें है scope of audit, book keeping, accountancy and auditing में डिफरेंस क्या है, Accountancy और Audit के बीच में डिफरेंस क्या है, और Audit और Investigation के बीच में डिफरेंस क्या है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's begin. पिछला क्लास में हम लोगों ने जो डेफिनेशन देखा था उसमें से एक आरबी बोस का डेफिनेशन हम लोग auditing का फिर से लेते हैं, कुछ समझते हैं auditing क्या है और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं शॉर्ट में। Audit may be said to be the verification of accountancy, यानी auditing जो है ये Accountancy का वेरिफिकेशन है। किस चीज़ का वेरिफिकेशन है? तो correctness of the books of accounts, कि बुक्स ऑफ अकाउंट जितने बनाए गए हैं यानी profit and loss account, balance sheet, ये ठीक ठीक बनाए गए हैं या नहीं, इसकी जांच करता है। बाय एन इंडिपेंडेंट पर्सन, एक ऐसे व्यक्ति के द्वारा किया जाता है जिसने हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट को तैयार नहीं किया है, इससे वो अलग है, इंडिपेंडेंट है बिल्कुल। क्वालिफाइड फॉर द जॉब, और ऐसे व्यक्ति से हम लोग auditing करवाते हैं जो इस auditing को काम करने के लिए क्वालिफाइड पर्सन है, ऑथराइज पर्सन है, not in any way connected with the preparation of such accounts. और ऐसे व्यक्ति से हम लोग करवाते हैं जो हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट को प्रिपरेशन करने में किसी भी तरह से इंडल्ज नहीं है, इसमें वो किसी तरह से जुड़ा नहीं है, ऐसे व्यक्ति से हम लोग करवाते हैं auditing. तो चलिए इस डेफिनेशन से हम लोग को पता चल गया कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स का करेक्टनेस, उसकी सत्यता का हम लोग जांच कराना, इसी को हम लोग auditing, auditing कहते हैं। Verification of books of accounts यानी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट का जांच कराना, वेरिफिकेशन कराना ही auditing है। आइए आज हम लोग आगे करते हैं, auditing का स्कोप क्या है। स्कोप का अगर बात करें तो फिर तीन ही काम है। स्कोप का अगर हम लोग बात करें जिसका लिमिटेशन यानी auditing के अंदर में क्या आता है, तो तीन ही चीज़ है मेनली। फिर आगे डिस्कशन आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन भी दिखेगा। पहला तो है to determine the fairness and authenticity of reported reported financial position. कहता है सबसे पहला काम है डिटरमाइन क्या करना, फेयरनेस एंड ऑथेंटिसिटी। तो पहले फेयरनेस यानी जितना भी बुक्स ऑफ अकाउंट बनाया गया है, ये जो भी हम लोगों ने ट्रांजैक्शन किया है, जर्नल किया है, ledger, trial balance, profit and loss account और बैलेंस शीट जो बनाया है, वो फेयरनेस बिल्कुल साफ सुथरा है, कहीं उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। ऑथेंटिसिटी, वो विश्वसनीय है या नहीं, इसकी जांच करना, फाइनेंशियल पोजीशन जो हम लोगों ने बनाया है उसका जांच करना ही auditing है, इसका यही काम है, auditing का स्कोप यही है। दूसरा कहता है to determine the Detection and prevention the errors and fraud. अगर कहीं कोई एरर्स या फ्रॉड है, यानी एरर्स यानी कोई गलती यानी अशुद्धि है, या फिर कोई फ्रॉड, कहीं कोई घपला, कहीं धोखाधड़ी अगर हो गया है, तो इसका कहता है डिटेक्शन, उसका पता लगाना और फिर प्रिवेंशन और उसको फिर रोकना, ये काम है auditing का। आगे कहता है to assure that financial statements are made by following rules and regulations are being framed in particular country. कहता है इस बात का अश्योरेंस देना, इस बात का स्वीकृति, इस बात से हम लोगों को अश्योर कर देना, पक्का कर देना कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बनाया गया है, आर मेड जो बनाया गया है, ये हर देश का अपना अपना रूल एंड रेगुलेशंस होता है। तो इस देश का इंडिया में जो रूल एंड रेगुलेशंस है, इसको फ-, जो फ्रेम किए गए हैं हमारे देश के कंट्री के द्वारा जो फ्रेम किया गया है, उस रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करते ही बुक्स ऑफ अकाउंट जो है बनाया गया और उसका जांच उसी के अनुसार किया गया है, हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट उसी के अकॉर्डिंग बना है। तो इसकी जांच करना भी जो है और ये auditing का काम है। यही बात जो अभी हम लोगों ने स्कोप में देखा वो डिटेल में आपको यहाँ दिखेगा। The scope and, uh, dimensions of auditing have greatly increased in the services and the evolution of the new concepts such as the tax audit, management audit, operation audit has further laid emphasis on the adoption on a wider scale. Auditing जैसे बढ़ता चला गया तो auditing के जो है अलग-अलग वैरायटी, अलग-अलग तरह के टाइप्स, काइंड्स ऑफ auditing जन्म ले लिया। जैसे कि आप देख सकते हैं मैनेजमेंट Audit है, टैक्स Audit है, ऑपरेशन Audit है, और फिर ये आगे बढ़ने लगा। एक्चुअली the primary Audit का जो ऑब्जेक्टिव है detection of fraud, uh, in the beginning of now shifted to the determination of the fairness and, uh, authenticity of the reported financial position together with the detection and prevention of the errors and fraud, जो भी हम लोगों ने बात किया। बड़े स्तर पर अगर देखा जाए तो the scope of auditing and meet the exhaustive rules and regulations, अभी जो हम लोगों ने बात किया ये वही सब चीज़ है। तो इस, ये हो गया हमारा स्कोप ऑफ auditing. आइए अब एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट, जिससे कि क्वेश्चन आपके एग्जाम में जनरली पूछा ही जाता है, जो कि है, आइए ये आपका एक क्वेश्चन, इससे फुल क्वेश्चन तैयार होने वाला है। Book-Keeping, Accountancy और Auditing. Book-Keeping, Accountancy और Auditing, इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है, इस पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। Book-Keeping क्या है, ऐसे तो डिटेल में है, अभी हम लोग पहले बात कर ले। Book-Keeping का मतलब होता है, अच्छा बिजनेसमैन क्या करता है ये देखते हैं। एक बिजनेसमैन जो है वो ट्रांजैक्शन करता है, बिजनेस करता है मतलब क्या करता है, वो सामान को नगद में बेचता है, उधार में बेचता है, कभी एसेट्स परचेज करता है और एसेट्स अब काम लायक नहीं रहे, पुराने हो चुके हैं तो उसको सेल भी कर देता है, नए एसेट्स फिर खरीदता है, कुछ माल उधार में खरीदता है, नगद में खरीदता है, कुछ एक्सपेंसेस का पेमेंट करता है, इनकम रिसीव करता है, बैंक में पैसा डिपॉजिट करता है, बैंक से पैसा विदड्रॉ करता है। इन सबको हम लोग कुल मिला के एक सिंगल वर्ड में कहते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शन। तो बिजनेस ट्रांजैक्शन को लिखने का जो, अ, रिकॉर्डिंग रखने का जो तरीका है, इसको हम लोग बोलते हैं Book-Keeping, या कह सकते हैं all the transactions in a written form is called book keeping, short में कह सकते हैं।
Book-Keeping में क्या क्या आ जाता है, तो ये आपका हो गया जर्नल, लेजर, ये हो गया आपका Book-Keeping, यानी सबको लिख करके जो रखेंगे ये हो जाएगा हमारा Book-Keeping। देखिए तो Book-Keeping के अंदर आपका आ जाएगा क्या क्या, यहाँ से यहाँ ये 1 2 3 4, इन चार चीज़ों को मिलाकर Book-Keeping कहते हैं। Book-Keeping में क्या क्या आता है, जर्नलाइजिंग यानी सारे ट्रांजैक्शन को जर्नलाइज करना, पोस्टिंग इनटू लेजर, लेजर में उसको पोस्ट करना और इनका टोटल करना और डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट में इसको ट्रांसफर करना और फिर इसका बैलेंसिंग करना। इतना सबको इन चार काम को अगर हम लोग करें तो इसको हम लोग बोलते हैं Book-Keeping। अब आगे बात करते हैं Accountancy क्या है। Accountancy कहता है checking the work of the book keeper. Book keeper ने Book-Keeping का जो काम किया है वो ठीक किया है या नहीं किया, इसको चेक करना, जांच करना। Preparation of trial balance, trial balance बनाना। उसके बाद ट्रायल बैलेंस से हम लोग trading and profit and loss account बनाते हैं और फिर बैलेंस शीट बनाते हैं। तो और उसके बाद बैलेंस शीट बनाते हैं और उसके बाद फिर, फिर हम लोग passing entries from the rectification of errors and making the adjustment. और जब हम लोग ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट बना लेते हैं, बैलेंस शीट बना लेते हैं, उसके बाद हम लोग ये देखते हैं कि कहीं कोई गलती रह गया, कहीं कोई एरर्स है, फ्रॉड है, तो उसका इन, उसका जो है कंपनसेशन करना, एरर एंड फ्रॉड को ठीक करना, तो ये सारा एडजस्टमेंट करके करना, इन सारा को हम लोग बोलते हैं Accountancy। तो ये जो चार चीज़, पांच चीज़ है, इस पांचों को मिला करके ये जो आपको यहाँ से ले करके यहाँ से तक जो ये आपका पांच चीज़ है, इसका इंक्लूजन, समावेश कहलाता है Accountancy। Auditing क्या है? Auditing कहलाता है कि अभी तक हम लोगों ने जो भी ट्रांजैक्शंस और बुक, Book-Keeping जो किया है, Accountancy जो हम लोगों ने किया, यानी Accountancy में जो जो हम लोगों ने काम किया, इन सब का, फेयरनेस, इन सब का जो करेक्टनेस का जो जांच करना है, इंस्पेक्शन है, जांच करना है, इसी को हम लोग बोलते हैं Auditing. एग्जामिनेशन जो है इसको बोलते हैं हम लोग Auditing. क्या है? Checking the work done by the accountant. Accountant ने ही ये सारा काम किया Accountancy में, आपने देखा वो सारा काम ठीक हुआ है या नहीं, इसका जांच करना, एग्जामिनेशन करना। देखिए एग्जामिनेशन ऑफ रिकॉर्ड यही कहलाता है आपका Auditing. ठीक है, तो डिटेल में फिर आपका ये पैराग्राफ फॉर्म में है, ये आप पढ़ सकते हैं। तो एग्जाम में अगर आप उतना लिख देंगे तो काम हालांकि बन जाएगा। चलो जी, तो ये वही है, ठीक है, जो हम मैंने आपको शॉर्ट में बताया वो डिटेल्ड में यहाँ पर आपको क्वेश्चन में गिवन है, है ना। तो इससे आपका एक क्वेश्चन आपका फुल बन जाता है। ठीक है, फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो जी, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे Accountancy एंड Audit, यानी Accountancy और Audit एक जैसा दिखता है फिर भी दोनों में डिफरेंस है। क्या है डिफरेंस, आइए बात करते हैं। कहता है as shown As shown earlier, a line of determination has to drawn between the accountancy and auditing. The following points are helpful to going to this. देखिए, Accountancy is mainly concerned with the preparation and summary and analysis of the record prepared by the bookkeeper. कहता है Accountancy क्या है, तो ये मेनली जो है concern with the preparation, preparation of summary and analysis of records prepared by the bookkeeper. Bookkeeper जो है, अकाउंटेंट जो है, जो समरी करता है Book-Keeping का और Accountancy का, ये बुककीपर का जो काम है उसी को बोलते हैं Accountancy. और Auditing क्या है, Auditing तो कहता है examination of the completed records. तो अकाउंटेंट जो है वो सारे अकाउंटिंग रिकॉर्ड करता है और उस रिकॉर्ड का जो एग्जामिनेशन करता है उसको बोलते हैं Book-Keeping. पहला डिफरेंस हो गया। The main object of accounting is to ascertain the trading results of the business during a financial year, while the objects of audit is to. तो Accountancy का जो ऑब्जेक्टिव है, Accountancy करने का उद्देश्य ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ट्रेडिंग ऑफ अ बिजनेस जो है इसका फाइनेंशियल ईयर का जो है उसका मेन ऑब्जेक्ट है अकाउंटिंग का असर्टेन करना, is to ascertain the trading results. तो ट्रेडिंग रिजल्ट्स, ट्रेडिंग रिजल्ट का मतलब क्या होता है कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना करके हम लोग को पता चला कि इस साल हम लोग को प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है या कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ, इस बात का पता लगाना, इसके लिए हम लोग Accountancy करते हैं। Auditing का ऑब्जेक्टिव क्या है, Auditing क्यों करते हैं, और object of auditing is to certify, क्या सर्टिफाई करना, correct the financial statements are prepared by the accountant. तो Auditing का काम है, ऑडिटर्स का काम है कि जो बुक्स ऑफ अकाउंट, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए गए हैं वो ऑथेंटिसिटी के अनुसार बनाए गए हैं, उसकी अपनी ऑथेंटिसिटी है, ऑथेंटिक है, ठीक है। तो ये काम है Auditing का। तीसरा difference, an accountant is an employee of the business. Accountant जो है वो बिजनेस का एक तरह का एम्प्लॉय होता है, लेकिन ऑडिटर जो है ये एक तरह से बिजनेस से इंडिपेंडेंट होता है, आउटसाइड the business. Auditor के, ऑडिटर जो है, auditor comes from the outside of the business. ये बिजनेस के बाहर से आता है हमारे बिजनेस में, और हमारे बिजनेस का अकाउंटिंग एक्टिविटीज़ का जो रिपोर्ट हम लोग है उसका ये एग्जामिनेशन करते हैं। As an fourth difference, as an employee of the business, he draws the monthly salary. जो अकाउंटेंट है वो हमारे यहाँ रेगुलर काम करता है, इसलिए अकाउंटेंट को मंथली सैलरी देते हैं regular from the business itself, और बिजनेस से उसको रेगुलर सैलरी मिलता है। ऑडिटर को लेकिन पे किया जाता है remuneration agreed upon the between him and his client, लेकिन ऑडिटर्स को जो है रेमुनरेशन यानी उसको पारिश्रमिक दी जाती है, जो कि क्लाइंट और जो ऑडिटर्स है उसके बीच में जो डील हुआ है उतना पे किया जाएगा उसको। Fifth difference, an accountant is not expected to have a knowledge of auditing.
अकाउंटेंट से ये उम्मीद नहीं की जाती है कि उसको auditing का नॉलेज होगा फ्रॉम एन ऑडिटर, ऑडिटर के तरफ से। It is very essential to possesses a thorough knowledge of accountancy. तो अकाउंटेंट को जो है Accountancy का नॉलेज रहता है, लेकिन बड़ा डिटेल में नॉलेज, बहुत ज़्यादा वास्ट नॉलेज उसको नहीं होता है। लेकिन जो ऑडिटर है उसको थॉरो नॉलेज होना चाहिए, पूरे Accountancy का थॉरो नॉलेज होना चाहिए, तभी तो वो जांच कर पाएगा कि कहाँ और एरर्स है, कहाँ फ्रॉड है, फिर उसका प्रिवेंशन और डिटेक्शन वो फिर कर पाएगा। And, uh, sixth difference, an auditor can be changed from year to year. Auditor को हम लोग साल दर साल में चेंज कर सकते हैं। इस साल मिस्टर एक्स ने auditing किया है और दूसरे साल हम लोग मिस्टर वाई को, फिर मिस्टर जेड को अपॉइंट कर सकते हैं auditing करने के लिए। लेकिन अकाउंटेंट को जो है, as he is usually a permanent employee of the business, लेकिन अकाउंटेंट जो है वो जनरली बिजनेस का परमानेंट एम्प्लॉय होता है, उसको हम लोग थोड़ी ना बार बार साल दर साल चेंज करते रहेंगे। सातवां difference and last difference, an accountant does not submit his report on the financial statement prepared by him. जो अकाउंटेंट है वो सबमिट नहीं करता है रिपोर्ट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो उसने तैयार किया है। लेकिन क्योंकि देखिए अकाउंटेंट जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाता है, ये उसका काम है, उसने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाकर तैयार कर दिया, लेकिन वो किसी को रिपोर्ट नहीं सौंपता है, वो किसी को सबमिट नहीं करना है रिपोर्ट वगैरह। लेकिन ऑडिटर ने जो है, इसने जो भी काम किया है इसको सबमिट करना पड़ता है his report to his client. तो ऑडिटर का काम है कि ऑडिटर ने जो भी auditing का काम किया है इससे वो रिपोर्ट तैयार करता है और ये रिपोर्ट जो है, इस रिपोर्ट को ऑडिटर अपने क्लाइंट को सबमिट करता है, ये सबमिट करना पड़ता है। आइए अब हम लोग बात करते हैं Audit एंड इन्वेस्टिगेशन। दोनों एक जैसा दिखता है लेकिन दोनों के बीच में डिफरेंस है। Audit, Audit का मतलब तो आप देख ही रहे हैं अंकेक्षण, यानी बुक्स ऑफ अकाउंट्स का, यानी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, सारे, अ, जो भी हम लोग अकाउंट बनाया है, जैसे कि बैलेंस शीट है, इन सब का जांच करना, इन एग्जामिनेशन करना, ये auditing है। इन्वेस्टिगेशन दूसरे अर्थों में यूज़ किया जाता है। इन्वेस्टिगेशन का मतलब जांच होता है, लेकिन किसी कहीं अगर कोई, अ, फ्रॉड हो गया है, कहीं कोई क्राइम हो गया, कहीं कोई एक्सीडेंट हो गया, उसका जांच करना, इसको इन्वेस्टिगेशन कहते हैं। आइए, Auditing and investigation are not the same thing, but there is a lot of difference between the two. The accounts of the firm may be investigated for some special purpose. It is a sort of thorough inquiry into the financial position of the business to measure the profit earning capacity. चलिए अब एक करके हम लोग डिफरेंस देखते हैं। As already pointed out, investigation is done with some special purpose in view while audit is carried out to find. कहता है कि as already pointed out, पहले ही हम लोगों ने बात कर रखा है कि इन्वेस्टिगेशन इज डन। इन्वेस्टिगेशन कब किया जाता है? विथ सम स्पेशल पर्पस, कुछ स्पेशल पर्पस के लिए हम लोग इन्वेस्टिगेशन करते हैं। जब वाइल जबकि audit is carried out to find out whether the balance sheet whether the balance sheet of the concern is properly drawn up and exhibits a true and fair view of the state of affairs. कहता है इन्वेस्टिगेशन जो है किसी स्पेशल पर्पस के लिए हम लोग करते हैं। इन्वेस्टिगेशन की अगर ज़रूरत है किसी स्पेशल पर्पस के लिए तब हम लोग इन्वेस्टिगेशन करते हैं। लेकिन auditing जो है, ये auditing जो है ऑलरेडी फिक्स रहता है कि जैसे ही बुक्स ऑफ अकाउंट हमारा तैयार हो गया है तो हम लोग इसका auditing करवाएंगे। तो auditing फिक्स है, auditing हम लोग आ, बिल्कुल एक प्लानिंग के तहत करते हैं, प्रॉपरली ड्रॉन एंड एग्जिबिट। और auditing इसलिए करते हैं कि हमारा जो बुक्स ऑफ अकाउंट है, हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ये true and fair amount of profit या लॉस हम लोग को शो कर रहा है नहीं। जो बैलेंस शीट है वो हम लोगों को the present correct position of the business बता रहा है कि नहीं, इस पर हम लोग बात करते हैं। आगे तो दोनों दो चीज़ है, auditing और इन्वेस्टिगेशन अलग चीज़ है। Second difference, audit is generally conducted at the end of the financial year. Auditing क्या है, जनरली ये end of the financial year, साल के अंतिम दिन होता है, लास्ट में होता है, तभी तो सारे बुक्स ऑफ अकाउंट तैयार हो जाते हैं, लास्ट में इन्वेस्टिगेशन और एग्जामिनेशन उसका हो पाएगा तब तो। It relates to the accounts of the one year only. तो auditing जो है ये एक साल का जितना भी हम लोगों ने बुक्स ऑफ अकाउंट तैयार किया है उसका एग्जामिनेशन करना ही auditing कहलाता है। While investigation cover several years, say the 3, 4, 5, 7 years, है ना। तो इन्वेस्टिगेशन जो है कई वर्षों का एक बार में कर सकते हैं, 3 साल, 5 साल, 7 साल, 10 साल का कर सकते हैं। Find out average earning capacity और to measure the financial position of the concern. किसी भी बिजनेस का जो प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी है वो पता लगाने के लिए, वो जानने के लिए, या फिर जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो जानने के लिए, बिजनेस का कंसर्न जानने के लिए हम लोग करते हैं इन्वेस्टिगेशन। और एक बार में 3, 4, 5 साल के लिए। Investigation may be normally carried out on behalf of those are outsiders who either want to purchase the business to और टू बिकम पार्टनर्स। कहता है इन्वेस्टिगेशन जो है वो जनरली आउटसाइडर्स करते हैं इस बिहाफ में, इस बिहाफ में कि वो बिजनेस का या तो पार्टनर बनना चाहते हैं या उस कंपनी का वो शेयर वगैरह खरीदना चाहते हैं, इसलिए उस कंपनी का प्रॉफिट या लॉस कितना है वो जानना चाहते हैं, इसलिए उस कंपनी का इन्वेस्टिगेशन करते हैं, उसी कंपनी का शेयर उनको खरीदना है, पैसा इन्वेस्ट करना है तो जानना चाहते हैं। तो इन्वेस्टिगेशन जनरली आउटसाइडर्स करते हैं और अपने लिए करते हैं। टू एडवांस लोन, लोन देने के लिए, purchase the shares from the firm, firm से शेयर खरीदने के लिए। जबकि audit is always conducted for the proprietors only. तो इन्वेस्टिगेशन जो है वो आउटसाइडर्स के द्वारा किया जाता है, उनके लिए, वो अपने लिए करते करवाते हैं। जबकि auditing जो है ये बिजनेसमैन प्रोपराइटर जो है अपने बिजनेस के लिए खुद करवाता है, करता है।
आइए third difference, audit accounts are audited accounts are further investigated for some special purpose. जो अकाउंट्स Audit कर लिए गए हैं, यानी जो ऑडिटेड अकाउंट्स हैं उनका कुछ विशेष पर्पस के लिए, पर, कुछ, अ, स्पेशल पर्पस के लिए उसका इन्वेस्टिगेशन किया जाता है। In view while investigated accounts are audited in the ordinarily, ordinary course. कहता है कि जो इन्वेस्टिगेटेड अकाउंट्स है उनका Audit करना ये ऑर्डिनरी कोर्स है, लेकिन Audit का, Audit के बाद जो हम लोग जो इन्वेस्टिगेशन करते हैं वो स्पेशल केस है। आगे देखिए fifth difference, as the purposes behind investigation are different from those of audit. कहता है कि इन्वेस्टिगेशन करने का जो पर्पस है, कहता है कि as the purposes behind the investigation are different from those of audit. कहता है कि इन्वेस्टिगेशन करने का जो पर्पस है वो अलग है, auditing करने का जो पर्पस है वो अलग है। One can not take the place of other, और ये दोनों एक दूसरे का स्थान, एक दूसरे का जगह नहीं ले सकते हैं। यानी auditing इन्वेस्टिगेशन का जगह नहीं ले सकता है और इन्वेस्टिगेशन auditing का जगह नहीं ले सकता है। आगे आइए, as such they have a separate function to perform, और इनका सेपरेट, दोनों का अलग-अलग परफॉर्म करने का अलग-अलग एरिया है, स्पेस है, प्लेस है, इसलिए दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं और दोनों कराना, दोनों दो चीज़ें हैं, एक नहीं है। लास्ट डिफरेंस, छठा डिफरेंस आपका है audit, audit is legally compulsory. Audit जो अगर देखा जाए तो ये लीगली कंपलसरी है as per the, uh, income tax act 1961 और अकॉर्डिंग टू the, uh, ये, उम, कंपनीज जो अभी अमेंडमेंट हुआ है कंपनीज एक्ट 2013 के तहत कंपनी को auditing करवाना कंपलसरी है। ये तो रेगुलेशन है, एक्ट के अनुसार कराना जरूरी है, कंपलसरी है, specially in the case of the companies, company case में। बट इन्वेस्टिगेशन is voluntary, लेकिन इन्वेस्टिगेशन जो है ये वॉलंटरी है। वॉलंटरी यानी, अ, ऐच्छिक है, स्वेच्छा से, यानी आपकी मर्जी है, ऑप्शनल है, आपकी मर्जी हो तो कराओ ना तो ना कराओ investigation. And depends upon the necessity of the some purposes in view. और कुछ ऐसे उद्देश्य हैं, कुछ अलग-अलग ऐसे पर्पस हैं जब आपको Audit, अ, इन्वेस्टिगेशन कराने की ज़रूरत पड़ेगी या पड़ रही है तो आप इन्वेस्टिगेशन कराओ, और अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप इन्वेस्टिगेशन नहीं भी करा सकते हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि auditing और इन्वेस्टिगेशन दोनों दो चीज़ है, ठीक है। चलो जी, फटाफट से अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो, तो आज हम लोगों ने auditing का तीन चार चीज़ कवर किया है। एक तो इन्वेस्टिगेशन और auditing में डिफरेंस, Accountancy Audit में डिफरेंस, फिर Book-Keeping Accountancy और Audit में डिफरेंस, स्कोप ऑफ Audit भी हम लोगों ने किया है। तो ये तीन चार आज हम लोगों ने टॉपिक कवर कर लिया। तो आज हम लोग इतना ही करते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी क्लास को हम लोग आगे लेके चलते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video. Okay, take care, bye.